आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो साथियों, आज का अपना प्रश्न है, एक नल एक टंकी को आठ घंटे के अंदर भर सकता है और दूसरा इसे 16 घंटे के अंदर खाली कर सकता है। यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो एक भरे हुए टैंक को खाली करने में कितना समय लगेगा? हमारे पास यहाँ पे चार विकल्प हैं, विकल्प पहला, विकल्प दूसरा, विकल्प तीसरा और विकल्प चौथा। चलिए इस प्रश्न को हम यहाँ पे हल करते हैं। यहाँ पर कहा गया है कि एक नल एक टंकी को आठ घंटे में भर सकता है और यहाँ पर दो तरह की बातें निकलती हैं कि एक नल एक टंकी को भर सकता है तो दूसरा यहाँ पर खाली कर सकता है। तो भरने के लिए हम यहाँ पर एक चिन्ह का प्रयोग करेंगे जिसे हम क्या कहते हैं, जमा का चिन्ह। यानी कि ये जो चिन्ह है ये हमें दर्शाता है कि उस टंकी के अंदर पानी भरा जा रहा है इस नल के द्वारा। तो यहाँ पर दे रखा है कि एक नल है जिसे मैंने ए नाम दिया। ये नल एक टंकी को आठ घंटे के अंदर क्या कर सकता है, खाली भर सकता है। क्या कर सकता है, भर सकता है। और जो दूसरा नल है जो खाली कर रहा है टंकी को, वो खाली करने का जो यहाँ पे चिन्ह है ये माइनस का साइन है, घटाने वाला चिन्ह है। तो यहाँ पर वो जो दूसरा पाइप है उस टंकी को 16 घंटे में खाली कर सकता है। अब यहाँ पे सबसे बड़ी बात जो निकल कर आती है कि आखिर जो वो टंकी है उसकी क्षमता कितनी है, कितने लीटर की वो टंकी है। तो उसका सीधा सा एक तरीका होता है कि यहाँ पर जो समय दे रखा होता है उसका हम क्या निकाल लेते हैं, लासा। आठ और सोलह का अगर मैं यहाँ पे लासा निकालूं तो आप लोगों को पता ही होगा आठ और सोलह का जो लासा होता है सोलह ही होता है। तो यहाँ पर मैंने कहा कि एक टंकी है, यहाँ पर हम मान लेते हैं कि एक टंकी जो कि 16 लीटर की टंकी है, कितने लीटर की है, 16 लीटर की टंकी है। 16 लीटर की टंकी को 8 घंटे में भरा जा सकता है। यानी कि अगर बात की जाए पाइप ए की जो टंकी को भर रहा है, 16 लीटर की टंकी है, 16 लीटर की टंकी को 8 घंटे में भरा जा रहा है, तो यानी कि एक घंटे के अंदर कितना पानी भरा जा रहा है, आप कहेंगे 2 लीटर पानी भरा जा रहा है। आप ये बात यहाँ पे समझ पा रहे होंगे। अगर बात की जाए यहाँ पे 16 लीटर की टंकी को 16 घंटे में खाली किया जाता है तो एक घंटे में कितना पानी खाली किया जा रहा है, आप कहेंगे यहाँ पर एक घंटे में एक लीटर पानी निकाला जा रहा है। यहाँ पर क्या कहा गया है, यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए, दोनों नलों को एक साथ यहाँ पे खोल दिया जाए। यानी कि पाइप ए क्या है, भरने वाला है, यानी कि टंकी में पानी भरता है, और पाइप बी क्या करता है, टंकी से पानी निकालता है। तो यहाँ पे माइनस का साइन, आपको पता चलेगा यहाँ पर पाइप ए दो लीटर डालता है लेकिन पाइप बी एक लीटर निकाल देता है, तो कुल मिलाकर एक घंटे में टंकी से एक लीटर पानी निकलता है। और यहाँ पे टंकी की क्षमता कितनी है, सोलह लीटर की, और सोलह लीटर की टंकी को खाली करना है और एक घंटे में एक लीटर पानी निकलता है, तो आपको पता चलेगा यहाँ पर टंकी को खाली होने में कितने घंटे का समय लग रहा है, सोलह घंटे लग रहे हैं। यानी कि विकल्प पहला आपका क्या रहेगा, बिल्कुल सही उत्तर रहेगा। धन्यवाद साथियों।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।